हाय एवरीवन, मैं saksham mahajan स्वागत करता हूं यार आपका एक ब्रांड न्यू वीडियो में। इस वीडियो में यार मैं आपको डिटेल में ना टाइम मैनेजमेंट के बारे में सिखा रहा हूँ। ये वीडियो स्पेशली College Students के लिए यार, तो बहुत अच्छी बात है यार कि अगर आप इस वीडियो को अपने फर्स्ट ईयर में या फिर फर्स्ट सेमेस्टर में देख रहे हो, क्योंकि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है आने वाले टाइम के लिए। तो यार कॉलेज एक ऐसी जगह होती है ना जहाँ पर मुझे इस चीज़ के बारे में पता है खुद के एक्सपीरियंस से कि जहाँ पर आपके पास ना बहुत सारा फ्री टाइम होगा और ये बिल्कुल टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप उस टाइम को यार सही तरीके से इन्वेस्टमेंट करते हो एक जगह पे या फिर यार किसी जगह पे वेस्ट कर देते हो। अब कॉलेज के फर्स्ट सेमेस्टर में ना एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाना जिसको आप फॉलो कर सको और बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव बन सको, ये थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है आपके लिए, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में ना यार अभी भी आप चीज़ों को ना समझ रहे होते हो, आप कॉलेज के माहौल के अंदर खुद को ढाल रहे होते हो आने वाले तीन चार सालों के लिए। तो यार मैं अपने ना तीन सालों के कॉलेज के एक्सपीरियंस से ना आज आपको तीन ऐसी टिप्स बताऊंगा जिसके द्वारा आप यार टाइम मैनेजमेंट के बारे में सीख सकते हो ताकि आप एक प्रोडक्टिव कॉलेज लाइफ अपनी जी सको। टिप नंबर वन है यार क्रिएट अ रूटीन। अब रूटीन बेसिकली एक ऐसी चीज होती है यार जो आप on a daily basis task वगैरह कर रहे होंगे, राइट। अब जितनी ज़्यादा अच्छी आपकी रूटीन होगी ना उतना ही ज़्यादा प्रोडक्टिव आपका दिन जाएगा। और एक अच्छी रूटीन को बिल्ड करने के लिए ना आपको सबसे ज़्यादा जो चीज़ काम आएगी वो होती है एक टू do list. अब टू do list यार एक ऐसी चीज़ होती है जो ऑन अ डेली बेसिस पे आपको जो टास्क वगैरह करने होते हैं ना वो आप एक छोटे से पेज के ऊपर या फिर एक डायरी वगैरह के ऊपर लिखते हो और उसी टास्क को आप मेजरली फोकस कर रहे होते हो यार कि हाँ मेरे को इन टास्क को डेली बेसिस पे कंप्लीट करना है और मेरा टाइम कहीं पर ज़्यादा वेस्ट वगैरह नहीं होगा। अब यार अगर आपको एक टू do list बनानी है ना तो यार आप ये छोटे चिट नोट्स वगैरह पे भी बना सकते हो, इनके ऊपर अपने मेजॉरिटली टास्क वगैरह लिख सकते हो कि यार दिन के ये मेरे को तीन या फिर चार इंपॉर्टेंट टास्क है कि जो मेरे को लिखने हैं। और या फिर अगर यार आप चिट नोट्स वगैरह नहीं संभालना चाहते हो तो यार आप एक ये छोटी सी डायरी वगैरह भी ले सकते हो जिसके ऊपर यार आप अपना टाइम टेबल वगैरह बना सकते हो और जहां पर आप अपने उस टू do list को मेंटेन करके रख सकते हो हर एक दिन पे। अब टू do list यार आप सुबह उठकर भी बना सकते हो या फिर जब आप पिछली रात को सो रहे होते हो ना तो पिछली रात को रात को लिख लिया करो कि हाँ कल मेरे को ये ये टास्क करने हैं। अब अगर दूसरी टिप की बात करें तो यार वो है नो your distractions, ठीक है। अब यार अगर जैसे मेरे अपनी बात करूं, राइट, तो मुझे पता है यार कि बेफालतू के ना रील्स वगैरह स्क्रॉल अगर मैं करता रहता हूं ना तो मेरा टाइम वेस्ट वगैरह हो रहा है, ठीक है। अब आपके शेड्यूल के हिसाब से यार आपके लिए बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टिव हो सकती हैं, जैसे कि दो दो घंटे तक बेफालतू की चैट करते रहना दोस्तों से, या फिर कॉलेज में बेफालतू की गेड़ी वगैरह मारते रहना, या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। ये अब आपको खुद से पूछना पड़ेगा यार कि आप अपना मेजॉरिटली टाइम कहां पर पूरे दिन में एक ऐसी जगह पे डाल रहे हो जहां से कोई भी आपको आउटकम वगैरह नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो यार ये सब जब आपको डिस्ट्रैक्शंस के बारे में पता होगा ना और जब आप एक जगह पे लिखोगे ना यार कि हाँ ये ये मेरी डिस्ट्रैक्शंस है, तो अगली बार से जब भी आप उन डिस्ट्रैक्शंस वाले फेस में होगे ना, तो आपको ये चीज़ ना घंटी आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली बज जाएगी कि हाँ यार ये ना मैं टाइम सही जगह पे अपना इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा हूँ, चलो अब मैं काम करता हूँ जो मैंने टू डू लिस्ट में चीज़ें लिखी हुई है ना और जो मैंने चीज़ें आज पूरी नहीं की हुई है उस टू डू लिस्ट को देखकर, तो मैं उस चीज़ को फॉलो करता हूँ। सबसे बड़ा फायदा यार जब आपको अपनी डिस्ट्रैक्शंस के बारे में पता होगा ना तो आपको पहले ही पता चल जाएगा यार कि ये एक ऐसी चीज़ है जहां पर अगर मैं अपना टाइम स्पेंड करूंगा ना तो मेरे को उतना ज़्यादा फायदा होने नहीं वाला है, तो इससे अच्छा यार इस टाइम को ना मैं कहीं और पे मैनेज कर देता हूं और वो टाइम कहां पर होगा जो आपने टू डू लिस्ट के अंदर टास्क वगैरह लिखे हुए होंगे। अब टिप नंबर थ्री की बात करें यार तो वो है डिस्ट्रीब्यूट योर टाइम। अब यार कॉलेज लाइफ में ना कुछ बच्चे शाम को जिम जाया करेंगे तो उनके पास ना सुबह का टाइम बहुत ज़्यादा फ्री होता रहेगा, राइट। कुछ बच्चे यार सुबह के टाइम पे जिम जाया करेंगे तो शाम का टाइम ना उनका बहुत ज़्यादा फ्री होगा। कुछ बच्चे कभी भी जिम जाएंगे ही नहीं तो उनके पास ना बहुत ज़्यादा फ्री टाइम होगा जहां पर वो कुछ और वगैरह काम कर सकते हैं, जहां से वो एक इनकम सोर्स जनरेट कर सकते हैं या फिर कुछ भी मतलब चीज़ प्रोडक्टिव कर सकते हैं, राइट। अब यार आपको अपने स्केड्यूल के हिसाब से ना ये चीज़ें पता करनी होगी कि यार मेरा कब टाइम फ्री होता है और मेरे को उस डेडिकेटेड स्लॉट में क्या चीज़ें करनी है। फॉर एग्जाम्पल अब यार मुझे पता है यार कि पूरे दिन में ना रात को सोने से पहले ना कि जो एक घंटा होगा ना वो कहीं ना कहीं पर यार मेरे को 25 मिनट या फिर 20 मिनट एक बुक रीड करने के लिए लगाने हैं और एक पॉडकास्ट सुनना है। तो यार मैंने ना अपना फिक्स शेड्यूल कर दिया होगा कि रात को सोने से पहले चाहे मैं जितने मर्जी बजे सोऊं, लेकिन वो जो एक घंटा पहले का होगा ना तो वहां पर मुझे ना ये दो वगैरह काम करने हैं। अब मुझे पता है यार कि कॉलेज के जो फ्री लेक्चर्स होंगे ना तो वहां पर मैंने टाइम दिया हुआ है कि मैं लाइब्रेरी में जाकर ना अपने स्क्रिप्टिंग वगैरह किया करूंगा यूट्यूब वीडियोस की, मतलब मैं लिख लिया करूंगा कि मेरे को क्या क्या बनाना है या फिर मतलब वीडियोस के अंदर क्या क्या बोलना है, राइट। और मुझे पता है यार कि जो कॉलेज लेक्चर के जो दो बजे से लेकर चार बजे तक का टाइम होता है ना या फिर साढ़े पाँच बजे तक का टाइम होता है, तो वो एक परफेक्ट टाइम होता है वीडियो शूट करने के लिए। तो मुझे पता है यार जब भी इन टाइम पीरियड में ना मेरा कोई भी लेक्चर वगैरह नहीं ना होगा तो मैं रूम में आकर ना वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर लिया करूंगा। तो यार मैंने ना अपना टाइम एक फिक्स कर दिया हुआ है कि यार हाँ इन घंटों में मैं ये ये काम कर रहा हूँ। उसी तरीके से यार अपना स्केड्यूल को ढूंढो कि यार मेरे को पूरे पूरे दिन में जब फ्री फ्री टाइम वगैरह हुआ करेगा तो मेरे को क्या क्या चीज़ें करनी है उन टाइम में। तो यार अगर इन तीन टिप्स को फॉलो करोगे ना यार तो आपको टाइम मैनेजमेंट के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। इन द एंड यार यही चीज़ कहना चाहूँगा कि टाइम मैनेजमेंट सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इन द एंड टाइम ना एक लिमिटेड रिसोर्स होता है, राइट। हमारे पास एंड ऑफ द डे में चौबीस घंटे ही होते हैं और उन चौबीस घंटे के अंदर यार हम क्या कर रहे हैं आज के दिन पे ये डिसाइड करेगा यार कि आने वाले टाइम में हमें क्या चीज़ें मिल रही होंगी। तो यार अगर हो सके तो यार वक्त की कदर करना सीखो, क्योंकि वक्त की भी यही डेफिनेशन है कि अगर मेरे से प्यार करोगे और मेरी कदर करोगे ना तो आने वाले टाइम में मैं आपकी कदर करूंगा। तो यार हो सके यार तो टाइम मैनेजमेंट को थोड़ी सीरियस चीज़ लो, अपने कॉलेज लाइफ को एक प्रोडक्टिव वे पे लेके जाओ। आई होप यार इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हुआ हो। टिल देन यार अगर आपके कोई भी डाउट्स वगैरह होते हैं कॉलेज लाइफ के रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। हो सके यार तो अगर आपको कोई भी डाउट्स वगैरह पर्सनली सॉल्व करवाने हैं तो आप मेरे को मेरे इंस्टाग्राम पेज पे फॉलो कर सकते हो, मैं वहां पर ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। टिल देन यार I will see you all in the next video. Saksham Mahajan this side, peace.